Hello guys, welcome to the JK Study Online. Guys, मैं लाया हूं आपके लिए एक important topic flora and fauna in J and K. तो गाइज ये आपके अपकमिंग JKSSB Exams में बहुत हेल्पफुल रहने वाला है। J&K Geography से रिलेटेड ये टॉपिक है flora and fauna in J&K। तो गाइज वीडियो को शुरू करते हैं। आज का हमारा फर्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, as per the state of forest report 2021, what is the percentage of total forest cover in J&K UT? तो आपके पास ऑप्शंस फोर हैं, 39.15%, 0.14%, 21,387 स्क्वायर किलोमीटर या फिर 29 स्क्वायर किलोमीटर। तो मैं आपको बता दूं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का राइट रहेगा ऑप्शन वन, ठीक है, यानी ये है 39.15%। याद रखना 39.15% जो है ये है state of forest report 2021 के under total forest cover JKUT का, ठीक है। लेटेस्ट है, स्टेट का नहीं है, ये J&K UT का ही है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है question number second, the total forest of union territory of Ladakh is, ठीक है। लद्दाख से रिलेटेड भी क्वेश्चन आपको आ सकता है। तो लद्दाख का कितना है ये आपसे पूछा गया है टोटल फॉरेस्ट कवर, ठीक है। तो ऑप्शंस हैं 1.35%, 2272 स्क्वायर किलोमीटर या फिर 1890 स्क्वायर किलोमीटर या 2889 स्क्वायर किलोमीटर्स। आपको अगर राइट आंसर पता है आप राइट आंसर कमेंट करके बता सकते हैं। मैं आपको बता दूं क्वेश्चन नंबर सेकंड का राइट रहेगा twenty, twenty two hundred seventy two square kilometres, यानी ऑप्शन बी बिल्कुल राइट है, ठीक है। Twenty two hundred seventy two square kilometre total forest, forest cover है यूटी ऑफ लद्दाख का, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है the total area of Dachigam national park, ठीक है। डचिंगम नेशनल पार्क का टोटल एरिया कितना है? क्या वो 146 स्क्वायर किलोमीटर है, क्या वो one forty, 156 है, 142 या फिर 141? तो मैं आपको बता दूं, अगर आपने हमारे national parks of J&K को भी पढ़ा होगा तो आप इजीली इसका आंसर कर सकते हैं। इसका राइट आंसर है 141 स्क्वायर किलोमीटर्स, यानी डी ऑप्शन। डी ऑप्शन बिल्कुल राइट रहेगा। चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपने। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number four, Kishtwar national park was establish to protect. Simply आपसे पूछा है जो किश्तवाड़ नेशनल पार्क है उसको एस्टेब्लिश तो किया गया था, लेकिन कौन सी स्पीशीज़ को प्रोटेक्ट करने के लिए? क्या हंगुल को प्रोटेक्ट करने के लिए था, स्नो लेपर्ड को प्रोटेक्ट करने के लिए था, ब्लैक नेक क्रेन को प्रोटेक्ट करने के लिए था या आउल्स को, ठीक है।
अगर आपको इसका राइट आंसर पता है तो आप बता सकते हैं। मैं आपको बता दूं इसका राइट रहेगा ऑप्शन सेकंड, यानी स्नो लेपर्ड्स को प्रोटेक्ट करने के लिए किश्तवाड़ नेशनल पार्क, जो कि लार्जेस्ट नेशनल पार्क है JKUT का, उसको बनाया गया था। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की ओर। Question number five, dash encompasses catchment area of Khyber, Nand and Kiar nalas. ठीक है, तो ऑप्शंस आपके सामने हैं Kishtwar national park, Dachigam national park, Pahalgam या फिर नन ऑफ these. अगर आपको इसका राइट आंसर पता है आप राइट आंसर लगा सकते हैं। मैं आपको बताऊं तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का राइट रहेगा ऑप्शन ए, यानी Kishtwar national park encompasses catchment area of Khyber, Nand and Kiar nalas. ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, which of the following wild life sanctuary is in Jammu and Kashmir. ठीक है, तो सिंपली आपको जम्मू डिस्ट्रिक्ट में बतानी है, जम्मू एंड कश्मीर में नहीं। ये सभी ही सभी जो हैं, अगर आपने देखा होगा J&K से ही रिलेटेड है, लेकिन आपको बताना है कि इनमें से कौन सी है जो जम्मू डिस्ट्रिक्ट में है। ठीक है, ऑप्शंस हैं कि यार वो रामनगर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नंदनी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, या फिर ये दोनों, या फिर टाटा कुट्टी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। ठीक है, अगर आपको राइट आंसर पता है <clears throat> तो आप इसका राइट आंसर लगा सकते हैं। सॉरी गाइस, तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी, यानी both Ramnagar wild life sanctuary और साथ में Nandini wildlife sanctuary are in district Jammu. ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Bahu conservation reserve is in dash district. तो कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है? ऑप्शंस हैं A Kathua, B Kishtwar, C Samba और डी जम्मू। तो मैं आपको बता दूं इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी, यानी जम्मू में है बाहू कंजर्वेशन रिजर्व। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की ओर। Dash is a wetland reserve and also a Ramsar site. तो इनमें से बताना है कि कौन सा वेटलैंड रिजर्व भी है और साथ में एक रामसर साइट भी है। ठीक है, ऑप्शंस आपके सामने हैं। ऑप्शन ए है हाईगाम, ऑप्शन बी है शालबाग, ऑप्शन सी है मार्गन, ऑप्शन डी है हुकेरा। तो ये आपके लिए इजी है, अगर आपने हमारी रामसर साइट्स जिसमें हमने डिस्कस की थी, जिसमें रामसर साइट से रिलेटेड जितने भी फैक्ट्स थे उनको डिस्कस किया था, अगर आपने उसको पढ़ा है तो आप इजीली इसका राइट आंसर लगा सकते हैं। तो मैं आपको बता दूं क्वेश्चन नंबर एट का राइट रहेगा ऑप्शन डी हुकेरा। ठीक है, और कौन कौन सी साइट्स हैं रामसर साइट्स जो J&K में हैं, ये आप अगर आपको पता है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। देखता हूँ मैं कि कितने कैंडिडेट्स हैं जो सच में हमारे लेक्चर देखते हैं और उनको इसका पता है। ठीक है, रामसर साइट्स हुकेरा को छोड़ के और कौन कौन सी हैं ये आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन है इसके बाद Thajwa wildlife sanctuary is located in, ठीक है, थाजवा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है ये कहाँ पे लोकेटेड है? क्या ये बडगाम डिस्ट्रिक्ट में है, गांदरबल में है, अनंतनाग में है, या फिर इनमें से कोई भी ऑप्शन राइट नहीं है? तो गाइज क्वेश्चन नंबर नाइन का मैं आपको बता दूं राइट रहेगा ऑप्शन बी। ये कहाँ पे है? तो ये है गांदरबल डिस्ट्रिक्ट में। Thajwa wildlife sanctuary is located in the Ganderbal district of Jammu and Kashmir UT. चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है Hangul or Kashmiri stag is found in Dachigam National Park, what is the scientific name of hangul? Simply आपसे पूछा है कि जो हंगुल है या फिर इसी को बोला जाता है कश्मीरी स्टैग, ये पाया जाता है डचिंगम नेशनल पार्क में, तो साइंटिफिक नेम क्या है हंगुल का? ठीक है, ऑप्शंस आपके सामने हैं, आप राइट आंसर गेस कर सकते हैं अगर आपको पता है। तो मैं आपको बता दूं क्वेश्चन नंबर इलेवन का राइट रहेगा ऑप्शन ए। ठीक है, इसका अगर आपको पूछा जाएगा कि साइंटिफिक नेम क्या है तो वो है सर्विस एल्फस हंगू हंगलू। ठीक है, तो आप लास्ट में इसके है हंगलू, इससे भी आप ये क्रैक कर सकते हैं कि इसका आंसर जो होगा, उसका साइंटिफिक जो होगा नेम, तो उसमें भी क्या लगेगा, हंगलू। ठीक है, सेम वर्ड आ रहा है, सिर्फ यू एल की जगह एल यू हो गया। ठीक है, तो चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is UT bird of J and K. ठीक है, UT bird of J and K कौन सा है, इससे पहले कौन सा था? तो मैं आपको बता दूं वो था ब्लैक नेक्ड क्रेन। तो अब कौन सा है ये आपको बताना है। ठीक है, ओल्ड मत बताइएगा, यूटी लिखा हुआ है मैंने, स्टेट बर्ड नहीं लिखा। ठीक है, तो ऑप्शंस आपके सामने हैं, तो ए ऑप्शन तो एलिमिनेट हो जाता है। अब आपके पास तीन ऑप्शन है, इनमें से राइट आंसर आप बता सकते हैं। मैं आपको बता दूं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का राइट रहेगा ऑप्शन बी यानी खलीज फिजेंट, ये है UT bird of J and K. ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है Kazinag national park is located in the bank, is located on the bank होगा। ठीक है, यहाँ पे थोड़ी सी मिस्टेक है हमारी तरफ से, on the bank of dash river in dash. ठीक है, तो कौन सी रिवर पे है काजी, काजीनाग नेशनल पार्क? ठीक है, दो जो नेशनल पार्क हैं इंडिया के, एक है काजीनाग, एक है काजीरंगा। इसमें कभी भी कंफ्यूज मत होना, काजीरंगा जो है वो है आसाम में, काजीनाग जो है ये है J&K में। ठीक है, तो आपके पास ऑप्शंस है, क्या ये झेलम और बारामूला डिस्ट्रिक्ट में है, क्या ये चिनाब रिवर के किनारे पर और कुपवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में है, क्या ये मारवा रिवर के किनारे और किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट में है, या तवी या जम्मू। ठीक है, आपको बता दूं क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट रहेगा ऑप्शन ए, ठीक है, ऑप्शन ए बिल्कुल राइट रहेगा। यानी ये कहाँ पे है, तो ये है झेलम रिवर के किनारे पे और बारामूला डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। Kaziranga, Kazinag national park is located in on the bank of Jhelum river in Baramulla district, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है Kazinag national park is dominated by deodar trees, its scientific name is. Simply आपसे पूछा हुआ है कि जो देवदार ट्रीज हैं वो काजी काजीनाग नेशनल पार्क में डोमिनेटेड स्पीशीज़ में से हैं, ठीक है। तो आपको बताना है कि देवदार का साइंटिफिक नेम क्या है। ऑप्शंस हैं आपके सामने फोर। ए ऑप्शन है सिड्रस सिडार, बी ऑप्शन है सिड्रस देवदार, ऑप्शन सी है पाइका स्मिथियाना, फिर ऑप्शन डी है एबीस पिंड्रोव, ठीक है। अगर आपको राइट आंसर पता है आप इसका राइट आंसर बता सकते हैं। तो इसका भी मैं आपको बता दूं राइट आंसर है ऑप्शन बी सिड्रस देवदार। इससे आप इजीली क्रैक कर सकते हैं, यहाँ पे भी देवदार है और यहाँ पे भी देवदार है, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है which of the following national park is located in J and K. इनमें से कौन सा नेशनल पार्क है जो J and K में लोकेटेड है, ठीक है। तो ऑप्शंस हैं Kishtwar national park, option B है Kazinag national park, option C है डचिंगम नेशनल पार्क और ऑप्शन डी है हेमिस नेशनल पार्क और ऑप्शन ई भी है ऑल एक्सेप्ट डी। तो गाइज़ अगर आपको इसका राइट आंसर पता है कमेंट करके बता सकते हैं। तो मैं आपको बता दूं इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ई, ठीक है। यानी ये कहाँ, ये J and K में किश्तवाड़ नेशनल पार्क भी है, काजीनाग नेशनल पार्क भी है और साथ में डचिंगम नेशनल पार्क भी है। हेमिस नेशनल पार्क जो है ये स्टेट जब J and K हुआ करती थी तब था, अब ये कहाँ पे है तो ये है अब लद्दाख में, ठीक है। तो ऑप्शन ई बिल्कुल राइट रहेगा, यानी ऑल एक्सेप्ट डी, डी को छोड़ के सभी जो है ये है जम्मू एंड कश्मीर में, ठीक है। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही, thank you. अगर आपको वीडियो लगी अच्छी तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं और साथ में अगर आप फर्स्ट टाइम चैनल पे विजिट किए हैं तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं हमें। Thank you guys.